चुनावों के चलते ऑपरेशन सेल की टीम मुस्तैद। अलग अलग मामलों में दो व्यक्ति गिरफ्तार, आरोपियों से कई हथियार किए बरामद। छब्बीस जनवरी और पंजाब में चुनावों के चलते chandigarh police के ऑपरेशन सेल की टीम मुस्तैद थी, जिसके चलते ऑपरेशन सेल के इंचार्ज इंस्पेक्टर अमनजोत सिंह और उनकी टीम जगह जगह पर सर्च और नाके लगाकर लोगों से पूछताछ कर रही थी, जिसके बाद उन्हें एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई। ऑपरेशन सेल की टीम ने दो ऐसे व्यक्तियों को गिरफ्तार किया है जिनके पास से एक बत्तीस पिस्टल, एक देसी कट्टा और छह जिंदा कारतूस बरामद हुए हैं। पुलिस ने उनके खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। ऑपरेशन सेल के इंचार्ज इंस्पेक्टर अमनजोत सिंह ने बताया कि पहले व्यक्ति को सेक्टर छब्बीस बटरफ्लाई पार्क के पास से एक बत्तीस बोर की पिस्टल और पांच जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया, जिसकी पहचान खरड़ निवासी कुलदीप सिंह कांग के रूप में हुई है। वहीं दूसरे मामले में ऑपरेशन सेल की टीम ने सेक्टर पच्चीस रैली ग्राउंड के पास से एक युवक को देसी कट्टा और एक जिंदा कारतूस सहित गिरफ्तार किया है, जिसकी पहचान सेक्टर पच्चीस निवासी दीपक के रूप में हुई है। पुलिस ने दोनों के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफ्तार कर लिया है और उनसे बरामद हथियारों को भी कब्जे में ले लिया है। पकड़े गए दोनों आरोपियों को गुप्त सूचना के आधार पर मकड़जाल बनाकर गिरफ्तार किया गया है और ये दोनों आरोपी किसी न किसी वारदात को अंजाम देने की फिराक में थे। फिलहाल उनसे पूछताछ की जा रही है, आखिर कहां से ये हथियार लाए गए थे और उन्होंने इन हथियारों के जरिए आखिर कौन से ऐसे मामलों को अंजाम देना था। पंजाब केसरी टीवी के लिए चंडीगढ़ से कुलदीप कुमार की रिपोर्ट।